प्रेम अंधा भी होता है जब हम प्रेम लब सब्द को सुनते हैं तो हमारे अंदर एक अच्छ उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और प्यारा से कुमेंट जरूर करें थैंकि दूस्ताइब प्रेम अंधा भी होता है एक लड़का था वह काफी गरीब था उसके पास ना तो कुछ खाने को था और ना ही रहने को घर था वह अपने दोस्त के घर रहा करता था उसने एक छोटी सी कमपनी में प्रेंटिंग का काम करना शुरू कर दिया धीरे धीरे उसके पास काफी पैसे भी हो गये बाद में हुआ काफी धनी भी हो गया लेकिन अभी भी उसके अंदर कुछ कमी का आएसास होता था जब वह चोटा था तभी उसके माता पिता इस दुनिया से चले गये थे उसने कभी प्रेंटिंग को नहीं जाना था एक दिन जब वह अपने किसी काम से बाहर गया तो उसे एक लड़की दिखी, जो की काफी अच्छी और खुबसूरत थी, उसको देखते ही इस लड़की को उस लड़के से प्रेम हो गया, वह काफी देर तक उस लड़के को देखती रही, कुछ देर बाद वह लड़की वहां से चली गई कुछ दिनों तक यह लड़का उस लड़के को खोज रहा, लेकिन वह लड़की ना मिली, लेकिन समय ने उस लड़की से उसको मिला दिया, वह लड़की इस लड़की की घर काम की तलास में आई थी, लरके ने लरकी को तुरंट घर के काम के लिए रख लिया जब वह लरकी इस लरके से मिले आई तो उस समय इस लरके ने कुछ सब्द भी साबसे नहीं बोल पा रहा था जिसे लरकी को लगा कि यह लरका गुंगा है लरका भी जान गया था कि यह लरकी हमें गुहणा समझती है इसके साथ ही साथ यह लरकी समझ गई थी कि यह लरका इस घर का नोकर है नाकी मालिक अब जब भी यह लर्का उस लर्की के पास जाता तो यूंगा बन जाता धीरे धीरे वह लर्की इस लर्के के पर काफी रहम खाने लगी अब इसे इस लर्के के लाचारी पर प्यार होने लगा लेकिन फिर वह लर्की एक बात से दर कर पीछे फट जाती थी इस लर्की के माता पिता भी बस्पन में ही मर चुके थे, तो आप मेरी चलिए।